नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 16 मई 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। क्या कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ पर 16 मई के साथ साथ कुछ करंट अफेयर 15 मई का भी होगा, क्योंकि संडे को हमारी वीडियो आती नहीं हो, जो कुछ करंट अफेयर होता है उसे मंडे यानी कि आज की इस वीडियो में हम लोग 16 मई के साथ साथ कुछ करंट अफेयर 15 मई का भी डिस्कस करेंगे। आज का सबसे अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हैं इन्हें कुछ पुरस्कृत किया गया है, तो किस क्षेत्र के लिए इन्हें पुरस्कृत किया गया है तो इसको हम यहाँ पर देखेंगे। इसके साथ ही साथ हम लोग देखेंगे अमृत टू योजना की शुरुआत कब की जाएगी, किससे यह संबंधित है, क्या उसका उद्देश्य है, और भी कुछ मुख्य योजनाओं को हम देखेंगे जैसे कि प्रधानमंत्री आवास योजना और जो भी ग्राम पंचायत से जुड़ी हुई योजना है, क्योंकि आपको मालूम है मध्य प्रदेश में जो हमारे नगरीय निकाय चुनाव आने वाले हैं और उसी को मद्देनजर देखते हुए विभिन्न प्रकार की योजनाओं को मध्य प्रदेश में बढ़ चढ़कर लागू किया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के अंतर्गत 18 मई को किसान बहनों भाइयों के परिवारों को लगभग कितने करोड़ रुपए की राशि का वितरण सिंगल क्लिक के माध्यम से किया जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर एक है 1700 करोड़, 200 करोड़, 3000 करोड़ या फिर 1000 करोड़। इसका राइट आंसर है दोस्तों 1700 करोड़। तो आपको याद रखना है यह 1700 करोड़ रुपए हैं और इनका वितरण किया जाएगा सिंगल क्लिक के माध्यम से जो किसान हमारे भाई बहन हैं उनके लिए। तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना चाहिए, बात हुई है किसानी की, तो किसानी से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता देता हूं। मध्य प्रदेश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना जबलपुर में की गई थी, 1964 में की गई थी और इसका नाम था पंडित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश का जैविक कृषि अनुसंधान केंद्र कहां पर है? जबलपुर में ही है, इसी विश्वविद्यालय में, तो इसको भी याद रखना है। इसके साथ ही साथ में मध्य प्रदेश में जैविक खेती की इकाई, याद रखिए इकाई वर्ड जब भी आ जाए तो आपको क्या लगाना है, मैंने बताया कई बार, इंदौर। तो इंदौर में स्टेब्लिश की गई है। सेल रिच खाद्य संयंत्र कहां पर है दोस्तों? तो सेल रिच खाद्य संयंत्र है आपके भोपाल में। संजीवनी एक ब्रांड है जिसके अंतर्गत मध्य प्रदेश के जितने भी जो प्रोडक्ट हैं, आपके विभिन्न प्रकार के जो प्रोडक्ट हैं उनको इसी ब्रांड के अंतर्गत सेल किया जाता है, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम लोग देख लेते हैं मध्य प्रदेश की कुछ मुख्य फसलें और उनके अनुसंधान केंद्र। सबसे पहले देखते हैं हम लोग आलू अनुसंधान केंद्र कहां पर है? ग्वालियर में। तो आलू अनुसंधान केंद्र कहां पर है? ग्वालियर में है। फिर हम देखेंगे कपास अनुसंधान केंद्र। कपास अनुसंधान केंद्र कहां पर है दोस्तों? तो यह है दोस्तों आपके खरगोन में। कपास अनुसंधान केंद्र कहां पर है? खरगोन में। और अगर बात की जाए जैविक कपास, याद रखिए कौन सा जैविक कपास, तो यह कहां पर है? खंडवा में। दोनों में अंतर है दोस्तों, कपास अनुसंधान केंद्र खरगोन और जैविक कपास अनुसंधान केंद्र है खंडवा में, तो इसको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है दोस्तों, कुछ जिलों को मैं आपको बताना चाहूंगा जो कोई उत्पादन में टॉप पर है, जैसे कि जौ।
जो उत्पादन कहां पर टॉप पर है? गुना में, तो इसको आपको याद रखना है। अरहर, अरहर तो यह कहां पर है दोस्तों? सीहोर। कहां पर है? सीहोर, टॉप है अरहर में, तो इसको आपको याद रखना है। This is very very important types of question. अरहर मैंने आपको बता दिया। इसके बाद में मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों दलहन अनुसंधान केंद्र, यह कहां पर है? यह भी सीहोर में है। ट्रैक्टर अनुसंधान केंद्र कहां पर है? सीहोर में है। सूखा अनुसंधान केंद्र कहां पर है? सीहोर में है। तो इन सबको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था जौ अनुसंधान केंद्र, अब हम लोग देखते हैं गेहूं अनुसंधान केंद्र, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। तो जो गेहूं अनुसंधान केंद्र यह कहां पर है? होशंगाबाद में, तो इसको आपको याद रखना है। अब इसके साथ साथ आपको रखना है दोस्तों गेहूं एवं आपका जो काफी अधिक इंपॉर्टेंट है अंतरराष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान केंद्र जब बाढ़ आता है तो वह कहां पर है? जबलपुर में, तो इसको भी याद रखना है। अंतरराष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान केंद्र कहां पर है? जबलपुर में है, तो इसको भी याद रखिए, काफी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। मध्य प्रदेश को कृषि क्षेत्र के रूप में पांच मुख्य क्षेत्रों में बांटा गया है, तो इसको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। यहां पर मैं आपको सिंचाई की पूरी की पूरी प्रक्रिया भी समझा देता हूं मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश में जो वर्षा का क्रम आप देखेंगे, यह दोस्तों हो गया आपका पूर्व, यह हो गया उत्तर और यह हो गया दक्षिण। तो दक्षिण पूर्व से दोस्तों बरसात की शुरुआत होती है, यहाँ पर प्लस है अर्थात यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है, और आप देखेंगे आपका उत्तर और पश्चिम में सबसे कम होती जाती है बरसात, यहाँ की यहाँ पर सबसे सूखा ड्राई क्षेत्र रहता है। अब आपको बता देना चाहूंगा कहाँ पर किससे सबसे अधिक सिंचाई की जाती है। तो यह जो उत्तर का पूरा क्षेत्र है यहाँ पर नहरों के माध्यम से सिंचाई की जाती है। पश्चिम का पूरा क्षेत्र यहाँ पर जो आपके नलकूप हैं, कुएं हैं, इनके माध्यम से सिंचाई की जाती है। और यहाँ का पूर्वी क्षेत्र देखेंगे, यहाँ पर सबसे अधिक तालाब के माध्यम से सिंचाई की जाती है। तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है जो कि मैंने आपको बताया। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के अंतर्गत 18 मई को किसान भाई बहनों के परिवारों को लगभग 1700 करोड़ रुपए की राशि सिंगल क्लिक के माध्यम से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ट्रांसफर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नगरीय निकायों में कितने करोड़ से अधिक की विभिन्न योजनाओं को लॉन्च किया जाएगा। तो शुरुआत में मैंने आपको बताया नगरीय निकाय चुनाव मध्य प्रदेश में पूर्ण रूप से आपको मालूम है 10 तारीख को जब सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था उसके बाद से मध्य प्रदेश में जो तैयारियां शुरू हो गई हैं और आप यकीन मानिए लगभग लगभग जून के पहले पहले इन चुनावों की शुरुआत या घोषणा कर दी जाएगी। तो विभिन्न प्रकार की जो नगरीय निकाय से संबंधित है योजनाओं को लॉन्च किया जा रहा है। तो कुल मिला के टोटल कितने करोड़ रुपए की योजना है जिनको लॉन्च किया गया है, तो आपका ऑप्शन नंबर एक है बीस हजार सात सौ तिरपन करोड़, दस हजार दो सौ करोड़, एक हजार करोड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर एक बीस हजार सात सौ तिरपन करोड़ रुपए की दोस्तों नगरीय निकाय के अंतर्गत जो योजना है उनको क्या कर दिया गया है, लॉन्च कर दिया गया है। तो this is very very important types of question that you should remember. Madhya Pradesh में प्रथम नगरीय निकाय समिति कब गठित की गई थी दोस्तों? काशीनाथ पांडे की अध्यक्षता में की गई थी उन्नीस सौ बासठ में, और इसके द्वारा प्रथम चुनाव कब कराए गए थे? उन्नीस सौ पैंसठ में। तो इसको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। और मध्य प्रदेश में दोस्तों नाइनटीन नाइनटी में तिहत्तरवें चौहत्तरवें संविधान के अंतर्गत पूरा जो नगरीय निकाय का सिस्टम था, संवैधानिक दर्जा देने वाला मध्य प्रदेश हुआ जो फर्स्ट स्टेज। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है मध्य प्रदेश में अब तक संवैधानिक आधार पर कितने चुनाव हो चुके हैं, तो पांच चुनाव पंचायत और ग्राम जो आपके नगर पालिका के हैं ऑफिशियल रूप से मध्य प्रदेश में कराए जा चुके हैं। तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह हो जाता है। This is the very very important question. अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के निर्वाचन आयुक्त कौन है दोस्तों? मुख्य निर्वाचन आयुक्त मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग के तो कौन है दोस्तों? वसंत प्रताप सिंह, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। प्रथम कौन थे दोस्तों? नंद वल्लभ लोहानी, लोहानी, इनको याद रखिए, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और चंद्र प्रकाश, इनका नाम भी याद रखिए दोस्तों, चंद्र प्रकाश, यह प्रमुख सचिव थे, प्रथम मुख्य सचिव थे मध्य प्रदेश चुनाव आयोग के। अब इसके साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहूँगा कुछ important fact regarding election commission जो कि काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे कि mppsc के हिसाब से सर्वाधिक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं यह क्वेश्चन, तो मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहूँगा। अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत क्या प्रावधान किया गया है? इसके अंतर्गत प्रावधान किया गया है आपके जो ग्राम पंचायत है उनके चुनाव की व्यवस्था इसके अंतर्गत की गई है, तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसको आपको याद रखना है। This is the very very important types of question that I told you. इसके बाद में दोस्तों आपको बताना चाहूंगा नेक्स्ट जो कि काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, जेड ए दो सौ तैंतालीस जेड ए, इसके अंतर्गत किसका प्रावधान है? नगर पालिका, नगर पंचायत जो है इन सब का इसके अंतर्गत चुनाव का प्रावधान कर दिया गया है, तो इसको भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 17 मई नगरीय क्षेत्रों में लाखों नागरिकों को ऐतिहासिक दिन होगा। इस दिन पर बीस हजार सात सौ तिरपन करोड़ रुपए से अधिक के अलग अलग योजनाओं विकास कार्यों को लॉन्च किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जो कि काफ़ी दुखद घटना हमारे मध्य प्रदेश के गुना में हुई है। कुछ शिकारियों द्वारा मध्य प्रदेश पुलिस के जो जवान थे उनको शहीद कर दिया गया है, तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने उन्हें शहीद का दर्जा दिया है और परिवार के उनके प्रत्येक परिवार को एक एक करोड़ रुपए की राशि और उसके साथ में उन्हें एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी की भी बात की गई है। तो इस घटना में दोस्तों कुल मिला के कितने पुलिसकर्मी शहीद हुए हैं? आपका ऑप्शन नंबर एक है एक, दो, तीन या फिर चार। इसका राइट आंसर है दोस्तों तीन। तीन पुलिसकर्मी दोस्तों गुना में शहीद हुए हैं इस दुखद घटना में। तो देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि इस घटना में शहादत देने वाले पुलिस के तीन साथी सब इंस्पेक्टर श्री राजकुमार जाटव, आरक्षक श्री नीरज भार्गव, आरक्षक श्री संतराम और शहादत व्यर्थ नहीं जाने दी जाएगी। इन्होंने कर्तव्य की बलि देवी पर अपने जीवन को न्यौछावर किया है। उन्हें शहीद का दर्जा देकर परिजनों को एक एक करोड़ रुपए की सम्मान निधि दी जाएगी। साथ ही परिवार के एक सदस्य को क्या शासकीय सेवा में भी नियुक्त किया जाएगा। काफी अधिक इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रबंधन के लिए मुख्य अभियंता बघेल सम्मानित किए गए हैं? आपका ऑप्शन नंबर एक है स्वास्थ्य, शिक्षा, विद्युत या फिर पत्रकारिता। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, विद्युत के क्षेत्र में इन्हें पुरस्कृत किया गया है। और मध्य प्रदेश में दोस्तों पत्रकारिता संग्रहालय कहाँ पर है? भोपाल में है, इसको याद रखिए, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। और अभी हाल ही में भोपाल में वृक्षों का वृद्धाश्रम भी खोला गया, अर्थात जहां पर वृक्षों का पूर्ण रूप से ख्याल रखा जाता है, ऐसे वृक्ष जिनको कहीं से निकाल दिया जाता है तो उनको एक जगह पर सुरक्षित करके उनकी देखरेख की जाती है। तो भोपाल में उसे नाम दिया गया है वृक्षों का वृद्ध आश्रम। तो इसको भी याद रखिए, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं, उत्कृष्ट प्रबंधन के लिए मुख्य अभियंता बघेल सम्मानित किए गए हैं। गत दिनों सतना क्षेत्र में आए हवा के बमंडर के कारण 130 केबी सतना मझगवा लाइन के धराशायी टावर को संयोजित कर रिकॉर्ड 30 घंटे में विद्युत आपूर्ति बहाल करवाने। उस समय मैंने आप लोगों को बताया भी था, काफ़ी बड़ी विद्युत यह जो परेशानी थी और उसको स्वयं जो हमारे मुख्यमंत्री हैं और मंत्री हैं उनके द्वारा तारीफ की गई थी। और सूत्रधार अति उच्च दाब साधारण से मुख्य अभियंता श्री आर एस बघेल ने इनकी उपलब्धि दी गई और यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृत टू योजना की शुरुआत कब की जाएगी? इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर एक, सत्रह मई को इसकी शुरुआत की जाएगी अमृत टू योजना की। देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। प्राथमिकता से किया जाए सड़क सड़कों का पूरा का पूरा कार्य और सत्रह मई से शुरू की जाएगी यह योजना। और यह किससे संबंधित है? नगरीय निकाय से यह पूरी की पूरी योजना संबंधित है। मध्य प्रदेश के किस शहर में पुलिस चिकित्सालय की स्वीकृति कर दी गई है और मंत्री परिषद के अनुसार प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाएगा लाडली लक्ष्मी दिवस? टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए क्योंकि यहाँ वहां पर आपको मिलेगा पूरे साल भर का current affair free of cost दो हज़ार इक्कीस का। mppsc के लिए इंपॉर्टेंट पूरा का पूरा डाटा आपको वहीं पर मिल जाएगा, जैसे कि मध्य प्रदेश के पूरे अवार्ड, एक जिला एक उत्पाद, विभिन्न प्रकार के अवार्ड जैसे कि कालिदास अवार्ड, तानसेन अवार्ड, साहित्य अकेडमी अवार्ड, इन सभी के सभी अवार्ड की फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी। तो thank you so much watching this video.